नमस्कार बालमित्रांनो, आज आपण मेरी माँ या विषयावर हिंदीमध्ये निबंध लिहिणार आहोत। मेरी माँ यह निबंध लिखने के लिए हमें रूपरेखा दी गई है, यानी कि कुछ मुद्दे दिए गए हैं। माँ की महिमा, परिवार की जिम्मेदारियों में व्यस्त, स्वभाव की विशेषता, धार्मिक प्रवृत्ति, उदारता, माँ के प्रति पूज्य भाव। तो इन रूपरेखा के आधार पर हम मेरी माँ इस विषय पर निबंध लिखेंगे। माँ शब्द में कितनी मिठास है। इस शब्द का उच्चारण करते ही वात्सल्य की जीती जागती मूर्ति आंखों के सामने खड़ी हो जाती है। माँ शब्द में ममता का भंडार भरा हुआ है। मेरी माँ दिन भर कुछ न कुछ काम करती रहती है। गृहस्थी की हर चीज़ पर उसकी नज़र रहती है। वह घर की साफ सफाई करती है, घर को सजा कर रखती है और परिवार के हर सदस्य का पूरा ख्याल रखती है। वह पिताजी के हर काम में उनकी सहायता करती है। मेरी पढ़ाई लिखाई, भोजन, कपड़े आदि का इंतज़ाम मेरी माँ ही करती है। मेरी माँ बहुत मिलनसार और दयालु है। वह घर आए रिश्तेदारों और मेहमानों का सहर्ष स्वागत करती है। मेरे मित्र और मेरी बहन की सहेलियों को वह बहुत प्यार करती है। घर के नौकर चाकर उसे अपनी माँ जैसा सम्मान देते हैं। मेरी माँ धार्मिक विचार की है। वह प्रतिदिन मंदिर जाती है। हमारे घर में भी एक छोटा सा मंदिर है। मेरी माँ सुबह शाम इस मंदिर में दीपक और अगरबत्ती जलाती है। भगवान के चरणों में फूल चढ़ाती है और हाथ जोड़कर प्रार्थना करती है। वह ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं है, लेकिन अंधविश्वासों और रूढ़ियों को नहीं मानती। वह छुआछूत में विश्वास नहीं रखती।
मेरी माँ का मन उदार और हृदय विशाल है। वह हमें खूब पढ़ाना चाहती है। उसकी इच्छा है कि हम पढ़ लिख कर योग्य बने, अपने पैरों पर खड़े हो, ईमानदार और स्वाभिमानी नागरिक बने। मैं अपनी माँ को बहुत प्यार करता हूँ। सुबह उठकर सबसे पहले माँ के चरण छूता हूँ। मेरी माँ मुझे आशीर्वाद देती है। सचमुच मेरी माँ स्नेह, ममता, कर्तव्य पालन और सद्भावना की जीती जागती मूर्ति है। मेरे जीवन निर्माण का श्रेय मेरी माँ को ही है। माँ की सेवा, प्यार और ममता का ऋण मैं कभी नहीं चुका सकता। ऐसी है मेरी माँ, सदा हंसमुख और दूसरों का ख्याल रखने वाली।